हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल पर। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे डीएलएड या बीटीसी सेकंड सेमेस्टर को लेकर के यहाँ पर वर्तमानभारतीयसमाजऔरप्रारम्भिकशिक्षा, यहाँ पर ये जो पार्ट टू लिखा हुआ है ये पार्ट एग्जैक्टली थ्री है आपका। पार्ट वन पार्ट टू के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं आपके कुछ महत्वपूर्ण अतिलघुत्तरीय सवालों को लेकर के। दूसरी तरफ अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो आपका जो इंग्लिश को लेकर के है मॉडल पेपर, उसको मैं बता रहा हूँ वहाँ पर, ठीक है। दो पार्ट उसके मैंने बता दिए हैं, उसके सॉल्यूशन को भी लेकर के मैं बात कर लूँगा। उसके बाद जो है आपके जो शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन हैं उनके बारे में भी जो है हम देख लेंगे। तो होप्स हो कि आज ही आपका जो है इंग्लिश का मॉडल पेपर जो है वो आ, क्या कुछ क्वेश्चंस होंगे वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। उसके सॉल्यूशन को भी लेकर के हम बात करते चलेंगे। यहाँ पर आपके जो है क्वेश्चन नंबर 51 टू 100 के आगे के क्वेश्चंस को हम देखेंगे। कुछ सवाल हैं जो इसमें कंप्लीट कर लेंगे, बाकी रेस्ट ऑफ the जो है नेक्स्ट पार्ट में आपके कंप्लीट कर लेंगे उसमें। तो चलिए बात कर लेते हैं इसमें एक एक करके जो है आपका। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि आ, जो इक्यावन नंबर सवाल है उसमें लिखा हुआ है छात्रों में गतिविधि या उदाहरण के माध्यम से पाठ पढ़ाते समय ही व्याकरण शिक्षण सहजता से पढ़ाने की किसने वकालत की थी, तो ये जॉन ड्यूवी थे। पिछले ही क्वेश्चन का आपका उसका था जो है यहाँ पर रिवीजन आपका एक तरीके से आप कह सकते हैं हो रहा है बीटीसी 2015। आप लोगों को मैं एक चीज़ और बता दूं, ये हो सकता है थोड़ा सा आपको जो है धुंधला दिखाई दे पढ़ने में, तो आप लोग पिक्सल्स को इंक्रीज़ करिएगा, आपकी जो वीडियो क्वालिटी है उसको आप इंक्रीज़ कर लीजिएगा जो है, ठीक है। आप सेटिंग्स में जा करके उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। 480 पे चला करके देखिएगा, 360 से ऊपर 480 या 720 पे तो आपका क्लियर दिखेगा फिर वो, ठीक है। चलिए, तो आपका 51 का आंसर क्या हो जाएगा। जब बात होती है छात्रों में गतिविधि या उदाहरण के माध्यम से पाठ पढ़ाते समय ही व्याकरण शिक्षा, ठीक है, मतलब ये उन्होंने ग्रामर के नॉलेज को जो है देने की बात या सहजता से पढ़ाने की जो वकालत की थी या जिसके बारे में बात की थी वो जॉन ड्यूवी थे। जॉन ड्यूवी के बारे में अच्छी तरीके से आप लोग जानते होंगे। जो पाश्चात्य प्रमुख विचारक हैं, अकादमी विचारक हैं, ये जो है आपके प्रमुख पाश्चात्य विचारक यानी कि वेस्टर्न थिंकर, इनके बारे में जो है हम अनअकैडमी पर बात कर चुके हैं। आप लोग वहाँ जाइए, वहाँ से जाकर के इनके बारे में काफ़ी कुछ पढ़ सकते हैं। चलिए, जॉन डेवी वही हैं ये जिन्होंने त्रिध्रुवी शिक्षा का मॉडल दिया था। बालक मैंने बताया था आपका ऐसे त्रिभुज बना करके, यहाँ पे आपका शिक्षक है, ये शिक्षार्थी और ये पाठ्यक्रम है। आप लोग भूलेंगे नहीं इन तीनों चीज़ों को लेकर के, ठीक है। त्रिध्रुवी मॉडल जो है शिक्षा का इन्होंने ही दिया था। 52 नंबर क्वेश्चन लिखा हुआ है आपका, बालक प्रकृति की गोद में स्वतंत्र एवं खुले वातावरण में ही वातावरण में हो जो है, मतलब उसकी जो शिक्षा है वो स्वतंत्र और खुले वातावरण में हो या जो विद्यालय है वो प्रकृति की गोद में हो, ऐसे जो स्टेटमेंट आपको देखने को मिले वहाँ पर समझिए रूसो का स्टेटमेंट है, ठीक है। तो बीटीसी 2015 का ये भी आपका सवाल था। प्लेटो एक स्थापित, प्लेटो के द्वारा जो संस्था स्थापित की गई थी वो भी वो भी इसका नाम था एकेडमी, ध्यान रखिएगा, ठीक है, वो था एकेडमी। ये क्वेश्चंस आपके तीनों जो है रिपीटेड उसमें है, पिछले उसमें मैं बता चुका हूँ इसके बारे में। यहाँ पे लिखा हुआ है चौवन नंबर सवाल में भारत में सामाजिक परिवर्तन लाने वाली शक्तियाँ कौन कौन सी हैं, बीटीसी 2016। तो इसमें है, अगर मैं शक्ति, मैं बात करूँ भारत में जो है निम्नलिखित शक्तियाँ जो है वो सामाजिक परिवर्तन लेकर के आती हैं, जैसे आविष्कार हो गया आपका, राजनीतिक परिवर्तन हो गया। मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ आपको जो है होप सो कि आपको थोड़ा कम यहाँ पर दिख रहा होगा, ठीक है, होप सो मतलब क्या, थोड़ा सा यहाँ पर धुंधला दिख रहा होगा, तो यहाँ पर मैं बोले दे रहा हूँ आपका क्या है, आविष्कार है, राजनीतिक परिवर्तन हो गया, इतिहास है, सामाजिक कुरीतियों की बात हो गई यहाँ पे, ठीक है, आर्थिक परिस्थितियाँ या फिर ग्राम पंचायत को लेकर के बात की जाए, धार्मिक तत्व, शिक्षा, यही सारी चीज़ें जो है आपकी आया कि भारत में सामाजिक परिवर्तन लाने वाली शक्तियों के रूप में जो है इनको आप देख सकते हैं। बीटीसी 2016 का सवाल है, तो अच्छे तरीके से ख्याल रखिएगा। चलिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा क्लियर दिखेगा आप, ठीक है। 55 नंबर क्वेश्चन में इसमें लिखा हुआ है जनसंख्या शिक्षा को राष्ट्रीय कार्यक्रम के रूप में किस वर्ष लागू किया गया। राष्ट्रीय कार्यक्रम के रूप में 1969 डेट ईयर लिखा हुआ है। आप लोगों को मैं बता दूं, कोई भी आपको दिक्कत है, कोई भी सवाल है आपका जो है कि सर इसमें ये नहीं, इनका ये कथन था, तो आप लोग कमेंट में बताइए, मैं कमेंट देखता रहता हूँ, ठीक है। लास्ट में मैं देख लूँगा जो भी चीज़ें हैं उनमें सुधार करके, क्योंकि बुक्स क्या है ना, सब बुक्स में अलग अलग दिया हुआ है। किसी बुक में जैसे दिया कि आपका जो है, आ, अगर मैं बात करूँ किसी आश्रम को लेकर के तो आपका उन्नीस सौ नब्बे में है, कोई कह रहा है, कोई निन्यानवे में, कोई उन्नीस सौ एक बता रहा है उसमें, तो मैं शांति निकेतन की बात कर रहा हूँ यहाँ पे। तो ऐसे क्वेश्चंस को लेकर के जो है हम फाइनली जो है एक उसमें बात कर लेंगे। फिलहाल पूरी तरीके से जो सर्वमान्य आंसर है उनको लेकर के यहाँ पर बात की गई है। आगे इसमें जो भी आपके डीएलएड और उसमें बुक्स में दिया हुआ है, जो आपके एक तरीके से जो शिक्षकों के लिए जो बुक आती है, आपका जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जो बुक है मैं उसके वहाँ के बेस पर जो है ये चीज़ बता रहा हूँ, ठीक है। परिवार, समाज, राज्य एवं जनसंचार माध्यम किसके प्रभावी कारक हैं? क्वेश्चन नंबर आपका 56 यहाँ पे पूछा है, तो ये आपकी शिक्षा यानी एजुकेशन के जो है प्रभावी कारक हैं। जब आप परिवार को लेकर के बात करते हैं, समाज को लेकर के बात करते हैं, राज्य जनसंचार के माध्यमों को लेकर के बात करते हैं, तो ये सारे के सारे आपके प्रभावी कारक हैं। ये एक तरीके से इफेक्टिव फैक्टर्स हैं आपके एजुकेशन के। निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ था? तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, डेट लिखी हुई है चार अगस्त, नौ अगस्त अलग अलग उसमें था। फिलहाल आपका 2009 में ये आपका जो है 2000, वैसे यहाँ पर पूछा है कब पारित हुआ था, तो आप ईयर भी लिख देंगे तो आपका गलत नहीं होगा। 2009 में पारित हुआ था ये आपका, एक अप्रैल 2010 से भारत के सभी राज्यों में लागू हो गया था, जम्मू और जम्मू और कश्मीर राज्य को छोड़ करके, ठीक है। आप लोगों को पता होगा धारा 370 अलग ही वहाँ पर जो है सब कुछ चलता रहता है। तो अप्रैल 2010, एक अप्रैल 2010 से लागू आपका आया था ये छियासीवां संविधान संशोधन 2002 से, अच्छी तरीके से आपको याद होगा, eighty sixth constitutional amendment act 2002, इस चीज़ का विशेष ख्याल रखिएगा आप लोग। और ये जो आपका ऐड किया गया वो ऐड किया गया आपके भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 ए में, या 21 आप इसको क्या बोलेंगे, ठीक है, आपके मौलिक अधिकार के तहत। तो इतनी सारी चीज़ें हो गई आपके इस क्वेश्चन को लेकर के। आगे बात कर लेते हैं इसमें।
51 है, विद्यालय समाज में समाज में बिना आ, सभी के बीच बिना लिंग भेदभाव के कार्य व्यवहार करना जो है वो क्या कहलाता है? वो लैंगिक समानता है, ठीक है। लैंगिक समानता यानी कि जब उसमें कोई आप एक तरीके से भेदभाव ना करें, मतलब स्त्री पुरुष को लेकर के, ये जो थर्ड जेंडर है उसको लेकर के, तो ऐसे में क्या होता है, वो लैंगिक समानता कहलाती है, ठीक है, जिसको आप सेक्सुअल इक्वालिटी बोल सकते हैं इंग्लिश में, ठीक है। बीटीसी 2015 का सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए एक एक में कब कब आया हुआ है। कोई मुझसे कह रहा था, यहाँ पर मैं नाम नहीं लूँगा, नाम मुझे अच्छे तरीके से याद है, कि सर आप इसमें मॉडल में नया क्या दे रहे हैं जो है, जब मैं मॉडल पेपर बना रहा था इंग्लिश का, आप कुछ अपनी तरीके से दो। अरे दोस्त, अगर मैं अपने तरीके से क्वेश्चंस को दे दिया और वो आपके सवाल अगर क्वेश्चन पेपर में ना पूछे गए तो आप लोग बाद में यही कहोगे कि आपके पढ़ाने का कोई फ़ायदा ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि कुछ तो आता ही नहीं है उससे। तो मैं कितनी बार आप लोगों को बता चुका हूँ कि आपके प्रीवियस ईयर के पेपर से ही दोस्त हमेशा पूछा जाता है, काफ़ी कुछ चीज़ें उसी से रहती हैं, उसी से मिली जुली रहती हैं, तो आपका पेपर भी वैसे ही होगा। आप प्रीवियस ईयर की चीज़ों को तो देखिए, अगर आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, नाम याद है उनका जो है अच्छी तरीके से। तो ऐसे में क्या है, आप जब Part 1 की बात करिए, वहाँ पर काफ़ी क्वेश्चंस थे जो आपके प्रीवियस ईयर के नहीं थे, काफ़ी क्या लगभग सारे थे। पार्ट 2 में जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस थे उनको मैंने इंक्लूड किया वहाँ पे, ठीक है। तो सारे के सारे दोस्त इंपॉर्टेंट है। आपका मॉडल का मतलब यही होता है जो आपके एग्जाम में आने वाला है, इससे ये मतलब नहीं कि जो प्रीवियस ईयर पेपर था वो मैंने बता दिया हो, ठीक है। होप कि आप जो है चीज़ों को समझ रहे होंगे यहाँ पे, ठीक है। उसके सॉल्यूशन को लेकर के मैं जल्दी बात कर लूँगा। यहाँ पर लिखा हुआ है, चलिए, विद्यालयों में सभी को एक साथ रखना, सबके साथ समान व्यवहार करना, सभी के बीच एकता बनाए रखना, ये क्या कहलाता है? तो ये होता है आपका शैक्षिक अवसरों की समानता। बीटीसी 2015 में आपका पूछा गया था, ठीक है। मतलब एडुकेशनल जो आपकी अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसमें इक्वालिटी देखने को मिले, तो ये सारी चीज़ें आपकी जो है उसमें इंक्लूड हो जाएंगी। आगे बात कर लेते हैं, चलिए, एक निश्चित आयु स्तर से कम आयु स्तर के बालकों को घरेलू कार्य कराना क्या कहलाता है? बाल श्रम कहलाता है। लाइव क्लासेस में इसके बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं 2015। दोस्तों आप लोगों को एक चीज़ मैं और बता दूं, डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर का क्रैश कोर्स होप सो कि बहुत ही जल्दी आज ही जो है हो सकता है अवेलेबल भी हो गया हो या बहुत जल्दी अवेलेबल हो जाएगा। तो जो, जो आपके जूनियर्स हैं, जो आपके जानने में है डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर वाले, उनको इन्फॉर्म करें कि बाल विकास और संस्कृत मैंने पढ़ाया है। तो संस्कृत और बाल विकास का जो है क्रैश कोर्स अवेलेबल हो चुका है अनअकैडमी लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर के आप चेक कर सकते हैं। अनअकैडमी लर्निंग एप्लीकेशन आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके सीधे सीधे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं वहाँ जाके, मेरा नाम महेश मिश्रा से, ठीक है। तो उनको बताइए, उनका भी थोड़ा फ़ायदा हो, क्योंकि संस्कृत आप लोगों ने देखा होगा किस तरीके से पूछा गया था, आपका टफ कितनी आई थी, क्वेश्चन पेपर कितना कुछ था जो है, री एग्जाम भी आप लोगों का हुआ था। चलिए 61, शिक्षा को निश्चित स्तर तक सभी लोगों के लिए अनिवार्य और निःशुल्क उपलब्ध कराना किस योजना का कार्यक्रम था? शिक्षा का सार्वभौमिकरण के अंतर्गत शिक्षा को प्रत्येक बालक तक पहुंचाना, यह था बीटीसी 2015 का सवाल। शिक्षा का सार्वभौमिकरण मतलब यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एजुकेशन। तो आप किस तरीके से यूनिवर्सलाइजेशन मतलब पूरी तरीके से भारत अगर कंट्री की बात को आप ले रहे हैं, भारत देश को, शिक्षा को कैसे कोने कोने तक पहुंचाया जाए, ये चीज़ें आपकी जो है शिक्षा के सार्वभौमिकरण में देखने को मिलती हैं। चलिए आगे बात कर लेते हैं, राममूर्ति समिति 1990 क्यों गठित हुई थी? ये आपका है राष्ट्रीय शिक्षा नीति की समीक्षा के लिए, 1996 की समीक्षा के लिए राममूर्ति, श्री राममूर्ति समिति आई थी 1990 में, जो कि आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1996 की समीक्षा के लिए आई थी। आप लोगों को मैं बता दूं, नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन 1996, इसके बारे में भी मैं बात कर चुका हूँ अकेडमी पे। प्रोग्राम ऑफ एक्शन, यह राष्ट्रीय शिक्षा की संशोधित जो नीति है, यह नवीनतम नीति उन्नीस सौ बानवे नाइनटीन नाइन्टी टू, उसके बारे में भी ऑलरेडी मैं बात कर चुका हूँ, ठीक है। जो अकेडमी पर है बहुत तेज़ी से वहाँ पर मैं पढ़ा रहा हूँ, तो रिक्वेस्ट है आप लोग वहाँ पर जाकर ज्वाइन करें, एक बार देखें वहाँ पर चीज़ें कैसी हैं, आपको खुद ब खुद चीज़ों को, चीज़ें चीज़ों के बारे में पता लग जाएगा, ठीक है। सबसे बड़ी बात, आप पीडीएफ फाइल भी वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में संशोधन किस सन में किया गया? ये देखिए 1992 लिखा हुआ है। यही है आपका प्रोग्राम ऑफ एक्शन, POA। आपके एग्जाम में सीधे सीधे यही दे देगा, ठीक है, कि POA 1992 के बारे में लिखिए, प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992 के बारे में लिखिए, या जिसको आप बोलते हैं एक तरीके से राष्ट्रीय शिक्षा की नवीनतम नीति, ठीक है, 1992। तो ये इसके बारे में मैं वहाँ पर बता चुका हूँ कि किस तरीके से आपके 1996 में 12 खंड होते थे, 12 खंडों में बटा था, और उन 12 में एक और दो खंड को छोड़ के रेस्ट ऑफ द 10 खंड में जो सुधार किया गया वो आपका किस में आया, 1992 में आया। ये चीज़ें आप वहीं से समझ पाएंगे कि 12 खंड क्या थे, सारी चीज़ें, सारी चीज़ों को लेकर के मैं बात कर चुका हूँ वहाँ पे, तो वहाँ पर भी जाके आप लोग पढ़ सकते हैं। माध्यमिक शिक्षा आयोग 1953 है, उसका दूसरा नाम जो है तो यहाँ पर शिक्षा आयोग सीधे सीधे लिखा हुआ है, माध्यमिक शिक्षा आयोग जो है शिक्षा आयोग लिखा है। देखिए यहाँ पर आंसर जो है वो इनकम्प्लीट है, इसके बारे में मैं बात कर लूँगा। आप लोगों को अगर आंसर पता है पूरी तरीके से माध्यमिक शिक्षा आयोग तो बताइएगा, हम उसके बारे में देख लेंगे, ठीक है। कहीं ऐसा तो नहीं मुदालियर आयोग है, ठीक है। चलिए और वहाँ आंसर में कमेंट में बताइएगा आप लोग, ठीक है। विश्वविद्यालय आयोग आपका था पहला वाला 1948-49, उसके बाद मुदालियर आयोग ही था माध्यमिक, आई थिंक. थोड़ा सा मैं भी इसमें कंफ्यूज हूँ, बिल्कुल एग्जैक्टली वही होगा जहाँ तक मुझे पता है, तो आप लोग बताइएगा कमेंट में, ये आप ही लोगों के लिए एक तरीके से। चलिए आगे बात कर लेते हैं, जहाँ पर वही मुदालियर आयोग जहाँ पर एमसीक्यूज़ की बात की गई थी फर्स्ट टाइम। वैदिक शिक्षा का प्रमुख संस्कार इनमें से कौन सा था? तो उपनयन संस्कार, यहाँ पे आप देख रहे होंगे कहीं कहीं इसको जो है एक तरीके से यज्ञोपवीत संस्कार के नाम से भी जानते हैं, उपनयन संस्कार। अच्छी तरीके से एक मैं एक काम करूंगा जो है कुछ प्रमुख संस्कार जो आपके हैं शिक्षा संबंधी, उनको लेकर के अलग से मैं वीडियो जो है बना करके डाल दूंगा। जैसे आपका जो है द्विज का अर्थ क्या होता है, उपनयन का अर्थ क्या होता है आपका, ठीक है। या फिर अगर प्रवज्जा की बात की जाए तो प्रवज्जा संस्कार आपका क्या होता है वहाँ पे, या अगर मैं बात करूँ जो है विस्मिल्लाह संस्कार वो क्या होता है, समावर्तन क्या है आपका, इन सभी के बारे में जो है हम बात कर लेंगे एक जो है सिंगल से वीडियो में। तो अगर मैं बात करूँ जो है यहाँ पर उपनयन संस्कार को लेकर के, तो इसमें क्या होता था, उपनयन संस्कार के बाद ही जो छात्र होता था वो उच्च शिक्षा का जो है वहाँ से प्रारंभ करता था, ठीक है। तो यज्ञोपवीत भी एक तरीके से इसको बोलते थे, मतलब जनेऊ धारण करना आपका जो है उपनयन की जब बात होती थी। आप लोगों को अच्छी तरीके से याद रखना चाहिए कि जब आप बात करते थे वैदिक कालीन शिक्षा की या जो है गुरुकुल शिक्षा की, तो इसमें ये संस्कार देखने को मिलते थे, ठीक है। चलिए, प्रोजेक्ट विधि की खोज किसने की थी? तो जो प्रोजेक्ट विधि थी वो किलपैट्रिक की थी एग्जैक्टली, ठीक है। प्रोजेक्ट विधि किलपैट्रिक, बिल्कुल से मत भूलिएगा इसको जो है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुशासन के बाद अनुशासन के चार तत्व किस दर्शन में बताए गए हैं? प्रयोजनवाद है आपका, प्रैग्मेटिज्म। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम की अगर बात की जाए यहाँ पे 1986 में आपका आया था। बुनियादी शिक्षा का प्रारंभ किसने किया था? महात्मा गांधी जी ने। वर्धा शिक्षा नीति में बात कर चुका हूँ, 1937 1937 में आई थी आपकी। बीटीसी 2016 का सवाल है, यहाँ पर देखिए फिर से आपका मैंने लिख दिया है बोलपुर, जो आपका जो है बीरभूम जिला कोलकाता में पड़ता है। 1990 डेट लिखी हुई है। टैगोर ने शांति निकेतन की स्थापना वहीं पर की थी। ठीक, मेरिया मॉन्टेसरी भारत आई थी नाइनटीन थर्टी नाइन में। 2016 का सवाल, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति की घोषणा सोलह अप्रैल, सोलह, सिक्सटीन ऑफ अप्रैल 1976, सोलह, सोलह अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर। पता नहीं शब्द नहीं निकल रहे हैं सही से, चलिए ठंडी है, Lucknow में भी ठंडी आ गई है। 16 अप्रैल 1976 को बीटीसी 2016 का सवाल है आपका। ठीक है, चीज़ों को याद करते चलिएगा। बौद्धकालीन शिक्षा में प्रव्रज्या संस्कार कितने वर्ष के बालकों के लिए दिया जाता था? देखिए बौद्धकालीन शिक्षा में प्रव्रज्या या प्रावज्जा करके आप इसको बोलते थे। तो आप लोगों को मैं बता दूं जो है कहीं कहीं आपको छः वर्ष देखने को मिलेगा, फिलहाल इसमें आठ वर्ष लिखा हुआ है। आपने क्या पढ़ा है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ठीक है, कहीं कहीं पे बिल्कुल बुक्स में छः वर्ष भी है, कहीं कहीं आठ वर्ष भी है, सिक्स टू एट ईयर। ठीक है, कहीं छः कहीं आठ, तो आप लोग बताइएगा आपने क्या पढ़ा है। अंतिम सवाल है आपका इस वन लाइनर में कि वर्धा में अखिल भारतीय राष्ट्रीय शिक्षा सम्मेलन आयोजित हुआ कब? 1937 में। ये वही वर्धा शिक्षा नीति है जो बुनियादी शिक्षा का जो है आपका बाद में माध्यम बनी, जो आप देखते हैं कि बेसिक जो तालीम बोलते हैं शुरुआत, वो आपकी ये गांधी जी की ही है जो है 1937 वर्धा शिक्षा नीति। तो बस दोस्तों इतना ही था आज के आपके इस वीडियो में। होप्स हो कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो, वन लगा होगा, वन लाइनर क्वेश्चंस भी आपको अच्छे लगे होंगे। किसी भी सवाल में आपको जो है कन्फ्यूज़न है, कुछ भी है तो आप कमेंट में बताएं, जो है सुधार करा जाएगा उसमें। जो है मैं देख रहा हूँ दो तीन बार से आप लोग बोल रहे हैं, एक फाइनल वीडियो में मैं उसमें सुधार कर दूंगा कि क्या कुछ चीज़ें हैं। बाकी संस्कारों को लेकर के एक वीडियो के बारे में बात कर लेंगे। मॉडल पेपर आपके दिए जा रहे हैं, उसके सॉल्यूशन को भी लेकर के हम बात कर लेंगे। UnacadEMY पर जाना बिल्कुल से ना भूलिएगा। डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर का क्रेश कोर्स भी वहाँ पर अवेलेबल हो चुका है। Thanks for watching this video.